देखे इस तरगा सवाल दिया जाए तो आपको क्या करना है पहले सवाल को समझते हैं सवाल में जो जो दिया गया है वो लिख ले रहे हैं सवाल क्या है R1 तथा R2 यानि R तथा 2R तो R1 कितना दिया है R और 2R ये किसका मान है R2 का मान ओम को जोड़ा जै देखिए इसको जोड़ा जै स्रेडी क्रम में तो कूल प्रतिरोध मिलता है R1 ये स्रेडी क्रम में है और समांदर क्रम में मिलता है R2, तो R1, R2 का मान पुछ है, बहुत सिंपल है, स्रेडी करम में आपको पता है, कूल प्रतिरोध बराबर होता है जितना है, सबको जोड़ दो, यानि R बराबर R1 प्लस R2, तो यह कहा है कि जो कूल प्रतिरोध है, यह R1 है, R1 का मान कितना है R प्लस R2 का मान 2R इसको जोड़ दिये तो ये कितना आ गया 3R दू और एक तीन हो जाएगा इधर अगर देखेंगे तो कहरा है इधर समांतर करम में कुल प्रतिरोध R2 है यानि कि R2 बराबर क्या हो जाएगा R1 का मान R है और प्लस R2 का मान 2R है तो इसका गुड़ा करेंगे इधर तीरिया का इसका इसमे इसका इसमे तो 2R प्लस R बटे में 2R इसक्वाइर तो ये क्या हो जाएगा 3R जोड़ देंगे और इधर 2R इसक्वाइर ये किस का मान 1 अपान R2 का अब अगर R2 का मान में गुला elle partner क्षार यहां लिख लीजिएक कि स्कार बटे में लेखा उप्पर क्माइब ya क्षिआ चला जाएगा यानि कि R1 प्लस R2 बराबर कितना आ गया 9 अपान 2 इसका मतलब इन चारो आप्षन में से कौन सा ही हो जाएगा B तो इस तरह का कोई सवाल दिया जाए तो पहले सवाल को समझिए फिर इस तरह धड़ा-धड़ लगा लीजिए चलिए इसी आधार पर अब आपको एक होमवर्क देते हैं सवाल ये है कि 2R तथा 3R को स्रेडी क्रम में जोड़े R1 मिला और समातर क्रम में जोड़े R2 मिला तो इज़र ABCD में से कौन सा साही होगा हल करके धड़ाग दे बताइए और इस तरह का कोई भी सवाल जो आपको तनी के कम समझ में आ रहा हो कमेंट करके बताइए अगले दिन हम उस पर वीडियो बना देंगे I hope आप सभी को यह सब अच्छे से समझ में आया होगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहें